नमस्ते, आज का पाठ है Vitan bhag2 के पाठों में से एक, पाठ संख्या तीन, Ateet mei dabe paanv. और इस पाठ से एक पंक्ति के प्रश्न उत्तर लेकर मैं Alpana Verma यहाँ उपस्थित हूँ। आरोह भाग दो की सभी कविताएं व्याख्या सहित मेरे चैनल पर उपलब्ध हैं और क्लास ट्वेल्व हिंदी कोर की प्लेलिस्ट में आप आरोह और वितान के सभी पाठ, जनसंचार माध्यम के पाठ वहाँ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और व्याकरण के पाठों के लिए आप व्याकरण की प्लेलिस्ट में, हिंदी ग्रामर प्लेलिस्ट में देख लीजिए। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य वीडियो भी मैंने प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु डाली हुई हैं, आप उन्हें भी देखकर लाभ उठा सकते हैं। पाँव लेखक ओम थानवी जी का लिखा हुआ है। लेखक का परिचय आप लेखक के परिचय संबंधी वीडियो में देखें। तो पाठ पर आते हैं। पाठ में लेखक ने जिस स्थान की यात्रा की थी उसके बारे में विवरण दिया गया है। मोहनजोदड़ो इसका नाम है। आजकल इसे मोहनजोदड़ो कहा जाता है। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मुर्दों का टीला। वर्तमान में मोहनजोदड़ो को किस नाम से जाना जाता है? मोहनजोदड़ो के नाम से। मोहनजोदड़ो यानी मोहनजोदड़ो की खोज किसने और कब की थी? तो भारत जो विभाजन से पूर्व एक ही था, ब्रिटिशर्स के अधीन था, उस समय ब्रिटिश भारत में 1922 में राखल दास बनर्जी ने इस स्थान की खोज की थी। यह किस काल के शहरों में सबसे बड़ा शहर है? तो यह ताम्र काल यानी जब तांबे का उपयोग होता था, लोहे का आविष्कार अभी नहीं हुआ था, तब जो सभ्यता पनपी थी उसमें सबसे बड़ा शहर पूरे विश्व में इसको माना जाता है। मोहनजोदड़ो के अलावा सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा शहर कौन सा है? इसका नाम है हड़प्पा। वर्तमान में यह पुरातात्विक स्थल कहाँ है? यह पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। पाँच हजार साल पहले बना यह मोहनजोदड़ो शहर कितने क्षेत्र में फैला है? 200 हेक्टेयर के क्षेत्र में फैला हुआ है। इसमें जो सड़क थी, मुख्य सड़क, वह कितनी चौड़ी थी, यानी कितनी चौड़ी है अभी जो खुदाई में मिली है, वो 33 यानी 33 फीट। आबादी इसकी लगभग कितनी रही होगी? तो अंदाजन आबादी इस पूरे शहर की पिचासी हजार यानी 85,000 रही होगी। सिंधु घाटी संस्कृति किस प्रकार की संस्कृति मानी जाती है? इसे हम मैदानी संस्कृति के नाम से जानते हैं।
मोहनजोदड़ो की खुदाई किसके निर्देश पर शुरू हुई थी? जॉन मार्शल के निर्देश पर शुरू हुई थी। और जॉन मार्शल कौन थे? ये पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के उस समय के महानिदेशक थे, तत्कालीन महानिदेशक थे जॉन मार्शल। सौ वर्षों में अब तक मोहनजोदड़ो के कितने भाग की खुदाई की गई है? केवल एक तिहाई भाग की खुदाई ही की गई है। सिंधु घाटी की सभ्यता को किस सभ्यता के समकक्ष माना जाता है? सिंधु घाटी की सभ्यता को इराक में जो स्थान मिला था मेसोपोटामिया, उसके समकक्ष और मिस्र यानी इजिप्ट की सभ्यता के समकक्ष माना जाता है। नागर भारत का सबसे पुराना लैंडस्केप किसे कहते हैं? बौद्ध स्तूप जो वहां मिला है उसे कहते हैं। मोहनजोदड़ो के स्तूप के सब चबूतरे वाले हिस्से को किस नाम से पुकारते हैं? वहाँ एक बहुत बड़ा चबूतरा मिला था, जितनी खुदाई है हुई है उसमें, तो उस स्थान को गढ़ कहा जाता है। यहाँ की आड़ी और सीधी सड़कों को आज के वास्तुकार क्या कहते हैं? जो आज की हम जो सेक्टर्स में बांटी हुई जो कॉलोनी है उनमें भी ये मिलता है, इस तरह का प्लान मिलता है जो वहाँ मिला था। तो इस प्लान को आर्किटेक्ट्स यानी जो आज के वास्तुकार हैं वो इसे ग्रिड प्लान कहते हैं। मोहनजोदड़ो का समाज कैसा था? साक्षर, पढ़ा लिखा था और सुसंस्कृत था। और जबकि इसमें जो लिखित दस्तावेज मिले हैं उसको अभी तक नहीं पढ़ा गया क्योंकि जानकारी नहीं है उस समय की लिपि की। नदी के पानी से बचने के लिए ज़मीन की सतह को कैसे उठाया गया? सिंधु नदी के पानी से बचने के लिए ज़मीन की सतह को कच्ची पक्की ईंटों से पाट कर उठाया गया था। यहाँ कुल कितने कुएं मिले? लगभग 700 कुएं मिले हैं। यहाँ मिले कोठार में क्या संग्रह किया जाता रहा होगा? तो जो टैक्स के रूप में, कर के रूप में अनाज मिलता होगा वह इकट्ठा किया जाता रहा होगा। मोहनजोदड़ो में कुओं को छोड़कर बाकी सब कुछ किस आकार के थे? तो वहाँ सिर्फ कुएं जो हैं वो गोल सर्कल शेप में थे, गोलाकार के। बाकी जितना भी वहाँ पे जो भी जगह मिली है, जो भी संरचना मिली है वह चौकोर यानी स्क्वायर या आयताकार यानी रेक्टेंगल हुआ करती थी।
मोहनजोदड़ो को देखकर लेखक भारत के किस राज्य को याद करने लगते हैं? उन्हें राजस्थान राज्य की याद आती है और उन्हें कौन सा स्थान याद आता है? कुलधरा गांव याद आता है जो राजस्थान में है। राजस्थान की धूप और सिंध की धूप में क्या अंतर है? तो लेखक बताते हैं कि राजस्थान की धूप उन्हें ऐसा लगा कि पारदर्शी है और सिंध की धूप चौंधियाने वाली है, ऐसा उन्हें लगा। मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? बहुत आसान है, सिंधु नदी पर, सिंधु नदी के तट पर है। यहाँ के सबसे ऊंचे चबूतरे पर कौन सा स्तूप बना हुआ है? बौद्ध स्तूप। मेलुहा शब्द संभवतः किस लिए प्रयुक्त हुआ होगा? तो यह मोहनजोदड़ो के लिए प्रयुक्त हुआ होगा। ढुलाई के लिए किस वाहन का प्रयोग किया जाता होगा? तो यहाँ बैलगाड़ी का प्रयोग किया जाता रहा होगा। सिंधु घाटी के छोटे टीलों पर बनी हुई बस्तियों का क्या नाम कहा गया है? इसे नीचा नगर कहा गया है, जहाँ लोग जो काम करने वाले या निम्न वर्ग के जो लोग थे वे रहते होंगे, ऐसा माना जाता है। सिंधु घाटी की जल संबंधी अनूठी विशेषता क्या है? तो यहाँ जल निकासी का उन्नत प्रबंध बताया जाता है। तो जो भी यहाँ पे देखने को मिला उसके अनुसार कहा जाता है कि यहाँ ड्रेनेज का बहुत ही एडवांस सिस्टम रहा होगा। मोहनजोदड़ो में लगभग कितने कुएं थे? तो बता चुकी हूँ मैं, लगभग 700 कुएं थे। रंगरेज के कारखानों में क्या रहा जाता, रखा जाता होगा? रंगाई के बर्तन रखे जाते होंगे। महाकुंड के पास मिले ज्ञानशालाओं के अवशेषों को क्या नाम दिया गया है? उसे नाम दिया गया है कॉलेज ऑफ प्रीस्ट। यहाँ मिली पंजीकृत संख्या जी चीजों की संख्या लगभग कितनी है? लगभग पचास हजार से अधिक बताई जाती है। यहाँ के सबसे महत्वपूर्ण हिस्से का नाम डी के जी किसके नाम पर रखा गया है? काशीनाथ दीक्षित, जो पुरातत्व शास्त्री थे, उनके नाम पर रखा गया है। यहाँ प्राप्त सात फीट गहरे महाकुंड का आकार क्या था? चालीस फीट लंबा और पच्चीस फीट चौड़ा। तो पच्चीस फीट चौड़ा और चालीस फीट लंबा और सात फीट गहरा था। कुंड में ईंटों के बीच चूने और चिरौड़ी के गारे का इस्तेमाल क्यों किया गया? इसके दो कारण थे। एक तो ये कि जो अंदर का कुंड का पानी है वो बाहर ना रिसे, उसके रिसाव को रोकने के लिए, और दूसरा कारण था अशुद्ध पानी, बाहर से गंदा पानी कुंड के भीतर ना आए, तो अशुद्ध पानी के प्रवेश को रोकने हेतु इसका इस्तेमाल किया गया था।
स्तूप से महाकुंड की ओर जाने वाले रास्ते का क्या नाम रखा गया है? डिविनिटी स्ट्रीट, जिसका हिंदी में अर्थ होता है दैव्य मार्ग। साधुओं के कमरे कहाँ थे? कुंड के तीन तरफ थे। और वहां कितनी पंक्तियां थी? दो पंक्तियां थी और एक पांत में आठ स्नान घर बने हुए थे। और इनकी खासियत क्या थी कि ये इनके दरवाजे एक दूसरे के दरवाजों के सामने नहीं खुलते थे। और ये कहाँ बने थे? ये कुंड के उत्तर में यानी नॉर्थ में बने थे। यहाँ जो नालियां मिली थी उनकी क्या खासियत है? ये पक्की ईंटों की बनी हुई थी और ढकी हुई थी, जो ड्रेनेज की नालियां थी। रंगाई का छोटा कारखाना खुदाई के समय किसे मिला था? तो ये नाम है माधो स्वरूप वत्स। सिंध की खास पहचान छापे वाले कपड़ों को क्या कहते हैं? इन्हें अजरक कहते हैं। खुदाई में प्राप्त प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति को कहाँ रखा गया है? राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली में। और काशीदाकारी का क्या अर्थ होता है? कपड़ों पर फूल, पत्ती या चित्र अंकित करने की कला। चकमक का अर्थ होता है रगड़कर आग पैदा करने वाला पत्थर। मोहनजोदड़ो की सभ्यता को लो प्रोफाइल सभ्यता क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ लघुता में महत्ता अनुभव करने वाली संस्कृति थी, अर्थात लोगों में छोटेपन में भी बड़ापन महसूस करने की बात थी, उनके अंदर यह संस्कृति थी। समूची सिंधु सभ्यता में औजार तो हैं, परंतु क्या नहीं मिला? हथियार नहीं मिला। किस कारण वहां अब खुदाई नहीं की जाती? अब वहां दलदल की समस्या के कारण और जो सिंधु पानी का अगर रिसाव होता है अधिक खुदाई से तो उससे क्षार की समस्या भी वहां हो सकती है, दलदल की समस्या हो सकती है। इस कारण इस खुदाई को रोक दिया गया है। नर्तकी के अलावा और किसकी मूर्ति वहां मिली थी? तो वहां एक दाढ़ी वाले नरेश की यानी राजा की मूर्ति भी मिली थी। यह स्थल किसकी अनूठी मिसाल है? नगर नियोजन की। जिस तरह से नगर को की प्लानिंग की गई थी, सिटी प्लानिंग की, नगर नियोजन की अनूठी मिसाल है। सोने की तीन सुइयां किसे मिली थी? यह काशीनाथ दीक्षित जी को मिली थी। और इसके अलावा वहाँ तांबे की सुइयां भी मिली थी। नरेश की मूर्ति की दोशाले की क्या विशेषता है? तो इस दोशाले पर आकर्षक गुलकारी है जो आज सिंध की खास पहचान बन गई है।
इन प्रश्नों के अतिरिक्त और यह भी बात है, ये जो विशेष है यहाँ, कि सिंधु सभ्यता खेतीहर और पशुपालक सभ्यता भी मानी जाती है, क्योंकि यहाँ जो पत्थर और जो उपकरण आदि मिले हैं और साथ ही साथ यहाँ गेहूं, कपास, सरसों आदि फसलों की अच्छी उपज के अवशेष मिले हैं, गेहूं का बीज मिला है, तो उन सब के आधार पर ये बात कही जा सकती है कि यहाँ खेती और पशुपालक सभ्यता भी विकसित थी। इसके अतिरिक्त यहाँ लोगों में कला और सुरुचि का भी महत्व था और लोहे का आविष्कार नहीं कहेंगे, लोहे की खोज कहेंगे, लोहे की खोज उस समय तक नहीं हो पाई थी। और दूसरी एक और विशेष बात वहाँ जो देखी गई थी कि बड़े घरों में छोटे कमरे हुआ करते थे और संभवतः वे जो निचली मंजिल पर बने हुए कमरे थे, छोटे कमरे थे, और हो सकता है उनमें नौकर चाकर रहते हों, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। और हो सकता है कि जो ऊपर की मंजिल पर बड़े कमरे होते होंगे वो नष्ट हो गए हैं, अभी सिर्फ नीची निचली मंजिल के कमरे ही बचे हैं जो उन्हें मिले हैं। और इसके अलावा वहाँ हथियार नहीं मिलने से क्या बात प्रमाणित होती है? यह होती है कि वहाँ की जो सभ्यता है उसमें राजा या धर्म का अधिक प्रभाव नहीं था। शासन अवश्य किसी न किसी राजा का रहा होगा, परंतु वहाँ जो है सामाजिक संगठन मजबूत रहा होगा और अनुशासित रहा होगा। घरों की दीवारों पर जो छेद दिखाई देते हैं वे किस काम के लिए होंगे? तो वे शायद दूसरी मंजिल को उठाने के लिए शहतीरों के लिए जगह बनाई गई प्रतीत होती है। इसके साथ यह पाठ यहीं समाप्त होता है। अगला पाठ एन फ्रैंक की डायरी जल्द ही पोस्ट कर दिया जाएगा। धन्यवाद।